उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर में एक युवक की प्रेम प्रसंग में लाठी डंडों से पीटकर निर्मम हत्या कर दी गई। मृतक देर रात विवाहिता से मिलने उनके घर पहुंचा था, जहां महिला के देवर की आंख खुल गई और उसने आरोपी को जान से मार डाला। जानकारी के अनुसार घटना करौंदी कला थाना क्षेत्र के हिंदुआबाद गांव की है। गांव निवासी रमाशंकर व यूनुस निवासी बनगवा जिला बस्ती दोनों मुंबई में टैक्सी ड्राइवर थे। साथ में काम करते करते दोनों में दोस्ती हो गई। यूनुस रमाशंकर के घर आने जाने लगा और उसकी पत्नी से यूनुस को प्रेम हो गया। शनिवार रात यूनुस बस्ती से रमाशंकर की पत्नी से मिलने उसके घर आया था। इसकी भनक लगते ही रमाशंकर के भाई शिव कुमार व कृपाशंकर ने यूनुस को दबोच लिया। ग्रामीणों के मुताबिक दोनों भाइयों ने लाठी डंडों से उसकी जमकर पिटाई की और गंभीर रूप से जख्मी कर दिया। जख्मी यूनुस सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कादीपुर पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू की है। पुलिस अधीक्षक डॉक्टर विपिन कुमार मिश्रा कहते हैं कि विधिक कार्रवाई की जा रही है।
बीती रात यूनुस पुत्र फकीर मोहम्मद निवासी बनगवा चांदनी चौक फैजाबाद का शव थाना करौंदी कला के हिंदुआबाद गांव में राजकुमारी यादव के घर के पास प्राप्त हुआ। इस संबंध में प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक का संबंध राजकुमारी यादव के साथ था। राजकुमारी यादव का पति रमाशंकर यादव और मृतक दोनों बॉम्बे में टैक्सी चलाते थे, जहां से ये पूर्व परिचित थे। बीती रात यह राजकुमारी यादव के घर पे पहुंचा था, जहां पर उसके देवर शिवशंकर और कृपाशंकर द्वारा देख लिए जाने पर उन लोगों ने लाठी डंडों से पीटकर इसकी हत्या कर दी है। इस संबंध में शिवशंकर और कृपाशंकर को हिरासत में लिया गया है तथा परिजनों को सूचित करके अग्रेतर विधिक कार्रवाई कराई जा रही है।
सुल्तानपुर से now forty four के लिए श्यामचंद श्रीवास्तव की रिपोर्ट। सुल्तानपुर और अमेठी की सबसे पहले और सबसे तेज।